जरूरी सूचना है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, study for civil services का Android app Google Play Store में आ चुका है, उसको प्लीज तुरंत इंस्टॉल कर लीजिए। और अगर आप study for civil services के सिर्फ ऐप से कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ परचेज करते हैं तो उसमें अप्लाई कूपन अगर आप Gyan sir जो है आप उसमें अप्लाई करते हैं, ये कूपन कोड है, तो उसमें 20% फीस तुरंत माफ हो जाएगी, मतलब 20% डिस्काउंट तुरंत उसमें लग जाएगा। Gyan sir लिखना है, normally Gyan sir, small letter में है सब कुछ, कोई स्पेस नहीं, कोई कॉलम नहीं, सिर्फ Gyan sir, G Y A N S I R. इस तरह से अगर कूपन कोड लगाते हैं आप ऐप में बाई करने से पहले जो अप्लाई कूपन वाले में आता है, तो 20% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। वीडियो देखिए।
नमस्कार दोस्तों, GEOGRAPHY के एक और लेक्चर सीरीज में आपका स्वागत है। आज हम लोग 200 क्वेश्चन GEOGRAPHY के भी कंप्लीट कर लेंगे। तो आज अपना लेक्चर शुरू होगा क्वेश्चन नंबर 176 से। तो अच्छे से इसको पढ़िए, GEOGRAPHY की प्रिपरेशन अच्छी हो जाएगी आपकी। चलिए, कह रहा स्वर्णिम पगोड़ा का देश किसे कहा जाता है? Which is known as land of golden pagodas? China, Myanmar, Sri Lanka या भूटान? यार देखिए, पगोड़ा जो होते हैं एक तरह का आर्किटेक्चर होता है जो म्यांमार, थाईलैंड, इन सब जगहों पे बहुत ज़्यादा विकसित होता है ये सब। तो ये म्यांमार में सबसे ज़्यादा होता है, इसलिए इसको land of golden pagodas Myanmar को कहा जाता है। अगला प्रश्न कह रहा है, जैव मंडलीय सुरक्षित क्षेत्र सिमलीपाल किस राज्य में स्थित है? Simlipal biosphere reserve is located in which state? Assam, Odisha, Meghalaya या केरल? कहाँ है सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व? बहुत आसान है ये, बहुत फेमस है, उड़ीसा में है सिमलीपाल बायोस्फीयर रिजर्व। ठीक है, ऑलिव राइडले टर्टल भी बहुत आते हैं यहाँ पे। अगला है, राष्ट्रीय सुदूर संवेदन केंद्र का मुख्यालय कहाँ है? The headquarter of National Remote Sensing Centre located in Bangalore, Hyderabad, Visakhapatnam या श्रीहरिकोटा। कहाँ पर है ये? तो इसका जो हेडक्वार्टर है दोस्तों ये हैदराबाद में। कहाँ पे है? हैदराबाद में। अगला प्रश्न कह रहा है, निम्नांकित नगरों में कर्क रेखा से निकटतम दूरी पर कौन सा इस नगर स्थित है? Which of the following cities is nearest to the Tropic of Cancer? Agartala, Gandhinagar, Jabalpur या उज्जैन? शानदार क्वेश्चन है मैपिंग का। कौन ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के पास में है? तो गांधीनगर जो है, गुजरात का जो कैपिटल है गांधीनगर, ये आपका ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से सबसे पास में पड़ेगा, है ना। त्रिपुरा तो अगरतला ऊपर हो जाएगा, जबलपुर भी काफ़ी ऊपर है, उज्जैन भी है, तो सबसे पास में जो है वो है गांधीनगर। ठीक है, मैप बेस्ड प्रश्न है ये। 180 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, भारत का सुदूर दक्षिण में इंदिरा पॉइंट निम्नलिखित में से कहाँ स्थित है? The southern most point of India, Indira Point is located in Tamil Nadu, Little Nicobar, Great Nicobar या कार निकोबार। कहाँ पे है सदर्न मोस्ट पॉइंट? तो ये आपको पता होगा दोस्तों, कार जो मतलब जो ग्रेट निकोबार है वहाँ पे इंदिरा कनल था, मतलब इंदिरा पॉइंट था, इंदिरा कनल तो कश्मीर में था, जो कि सुनामी में डूब भी गया था 2004 वाली सुनामी में। तो ये भारत का अंतिम छोर है, यहाँ के बाद भारत की सीमा खत्म हो जाती है।
अगला प्रश्न कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान भारत का ग्रीनविच कहा जाता है? Which of the following place is called Greenwich of India? Rohtak, Avanti, Ujjain या कुरुक्षेत्र? तो बेहद आसान प्रश्न है ये, आपको पता होगा ग्रीनविच होता है जहाँ से डेट लाइन पास होती है ना, तो वही उज्जैन है। उज्जैन को भी भारत का ग्रीनविच कहा जाता है क्योंकि उज्जैन से ही कई जगहों के समय को इतिहास में पहले मिलाया जाता था, ऐसा कहा जाता है मेरिडियन यहीं से पास होती है। अगला कह रहा है इनमें से कौन दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है? Which of the, which of these is the highest peak of South India? Anamudi, Doddabetta, Mahendragiri या धूपगढ़ पीक? तो बेहद आसान है, साउथ इंडिया की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अनाईमुडी है। कौन सी? अनाईमुडी, क्योंकि डोडा बेटा तो आपको पता होगा नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है ना, और अनाईमुडी पूरे साउथ इंडिया की सबसे ऊंची चोटी। अगला प्रश्न कह रहा है निम्नांकित राज्यों में से कौन सा छोटा नागपुर पठार का भाग नहीं है? Which among the following state is not the part of Chota Nagpur plateau? Bihar, Jharkhand, Orissa या वेस्ट बंगाल? तो छोटा नागपुर का पार्ट कौन सा नहीं है? काफ़ी आसान है, बिहार नहीं है, नहीं तो झारखंड, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल ये सब छोटा नागपुर प्लेट्यूज में आते हैं। 184 देखें अगर, हिमालय काट कर एवं बहकर आने वाली नदियां कौन सी हैं? The river upheavals and flow through Himalayas, Sutlej Sindhu Ganga, Brahmaputra Sutlej Sindhu, Brahmaputra Sindhu Ganga या सतलज ब्रह्मपुत्रा यमुना। तो पता होगा आपको जो आपकी ब्रह्मपुत्रा है, सतलज है, सिंधु है, ये सब फ्लो करती हैं थ्रू हिमालयाज। क्योंकि जो देखो आपको लगे सतलज सिंधु गंगा, गंगा तो हिमालयाज में है नहीं भाई, यहाँ यूपी बिहार में कहाँ हिमालय धरा है ना, तो हिमालय से फ्लो कौन करती है? ब्रह्मपुत्रा है, सतलज है, सिंधु है, ठीक है। भागीरथी नदी कहाँ से निकलती है? भागीरथी ओरिजिनेट फ्रॉम गौमुख, गंगोत्री, तपोवन या विष्णुप्रयाग। तो कहाँ से निकलती है भागीरथी नदी दोस्तों? भागीरथी निकलती है गौमुख ग्लेशियर से। कहाँ से? गौमुख ग्लेशियर से निकलती है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर गोरखपुर स्थित है? Gorakhpur has been situated on the bank of which river? Ghaggar, Gandak, Rapti या सरयू। गोरखपुर किस नदी के तट पर स्थित है? तो बहुत आसान और इंपॉर्टेंट भी है। गोरखपुर जो है वो राप्ती नदी के तट पे है। कहाँ पे है? राप्ती नदी के तट पर स्थित है। दोस्तों देखिए, आपकी कंप्लीट यूपी पीसीएस की प्रिपरेशन पे अब प्रीलिम्स पे ज़्यादा टारगेट करिए, क्योंकि 27 अक्टूबर को प्रीलिम्स है। तो जितने ज़्यादा हो सके फैक्ट को लर्न करिए, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करिए, कंप्लीट testseries को जरूर लगाइए। जीएस की फुल लेंथ testseries आपको study for civil services पे ही मिलेगी। और टेस्ट देखे नहीं जाते, लगाए जाते हैं। पहले टेस्ट को आराम से उसको सॉल्व करो, देखो कितने डेढ़ सौ में क्वेश्चन अटैम्प्ट कर पा रहे हो, कितने सही हो रहे हैं, किस किस पोर्शन में स्ट्रांग हो, कौन कौन सा पोर्शन वीक है, सेल्फ एनालिसिस करो, समझ लो। जब खुद बैठोगे तभी ये सब हो पाएगा। testseries को सॉल्व करो अच्छे से। चलिए अगला प्रश्न है, सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियां कौन सी हैं? Sundarban delta is form by the river Ganga Brahmaputra, Ganga Jhelum, Sindhu Jhelum या गंगा और सिंधु। तो आसान है, गंगा और ब्रह्मपुत्र भैया वेस्ट बंगाल में जो बनता है इधर सुंदरवन डेल्टा, बांग्लादेश के साइड भी है ना, तो वो कौन बनाती है? गंगा और ब्रह्मपुत्र, वेस्ट बंगाल कह रहा हूँ, बांग्लादेश जो बे ऑफ बंगाल में गिरती है जाके।
भारत की सबसे लंबी प्रायद्वीपीय नदी कौन सी है? Longest peninsular river of India, Narmada, Godavari, Mahanadi या कृष्णा। तो सबसे बड़ी प्रायद्वीपीय नदी कौन सी है दोस्तों? गोदावरी नदी है। कौन है? गोदावरी नदी, ठीक है। अगला देखते हैं, प्राचीन भारतीय ऐतिहासिक भूगोल में रत्नाकर नाम सूचक था। In ancient Indian historical geography the name Ratnakar denoted to Arabian Sea, Bay of Bengal, Indian Ocean या नन ऑफ these. किसको कहते थे दोस्तों? तो बहुत ही फेमस है रत्नाकर, इंडियन ओशन के लिए यूज़ करा जाता था। किसके लिए? इंडियन ओशन के लिए या हिंद महासागर के लिए, क्योंकि बहुत सारे यहाँ पे जेम्स, ज्वेलरी, जो भाई समुद्री लुटेरे थे, शिप गिरते थे, यहाँ से बहुत सारी चीज़ें मिलती थी हमको, इसलिए बोलते थे इसको। गंगा नदी के किनारे सबसे बड़ा शहर कौन सा है? The biggest city on the bank of river Ganga. Varanasi, Patna, Kanpur, Allahabad. तो कौन से सबसे बड़ा शहर है ये बताना है आपको गंगा नदी के किनारे। तो आसान सा प्रश्न, हमारा कानपुर भैया, प्यारा कानपुर, गंगा नदी किनारे बसा सबसे बड़ा शहर है। अगला देखते हैं, संथाल परगना में लगने वाला दुमका का हिजला मेला किस नदी के तट पर आयोजित किया जाता है? The Hijla Mela of Dumka situated in the Santhal Pargana is organise on the bank of which river? Swarnarekha नदी, बराकर नदी, मयूराक्षी नदी या फाल्गु नदी। तो कहाँ पे और कहाँ पे होता है ये, मतलब कब होता है? तो ये होता है मयूराक्षी नदी पे आयोजित होता है। कहाँ पे? मयूराक्षी नदी के किनारे, हिजला मेला ऑफ दुमका, ठीक है। अगला कह रहा है किस नदी पर विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप है? On which river world largest river island is located? World का सबसे बड़ा आइलैंड किस नदी के किनारे? नाइल नदी, अमेजॉन, ब्रह्मपुत्रा या इंडस। तो बहुत आसान है दोस्तों, हमारे प्यारे भारत में ही है, ब्रह्मपुत्रा नदी पे मजूली आइलैंड सुना होगा आपने, है ना, वर्ल्ड लार्जेस्ट रिवराइन आइलैंड है ये मजूली आइलैंड। अगला प्रश्न कह रहा है श्री हरिकोटा द्वीप कहाँ पर अवस्थित है? जहाँ से आपने देखा होगा ये जो सैटेलाइट्स वगैरह लॉन्च होती रहती हैं, श्री हरिकोटा आइलैंड कहाँ पे है? चिल्का झील के समीप, महानदी के मुहाने के समीप, पुलिकट झील के समीप या गोदावरी के मुहाने के समीप, कहाँ पर है ये? तो ये है आपका पुलिकट झील के पास या नियर पुलिकट लेक, श्री हरिकोटा आइलैंड, ठीक है। और पुलिकट लेक है कहाँ पर? तो ये आंध्र प्रदेश में, ठीक है। किस देश को दक्षिण का ब्रिटेन कहा जाता है? Which country is called Britain of South? Australia, New Zealand, Fiji या कंबोडिया। दक्षिण का ब्रिटेन किसको कहते हैं? तो दक्षिण का ब्रिटेन कहा जाता है न्यूजीलैंड को। किसको कहते हैं? न्यूजीलैंड को, ठीक है। दोस्तों ये सब तो आपको मिल जाता है। देखिए पेड क्विज भी अगर आप लेना चाहते हैं तो एस सी एस का पेड क्विज जरूर ज्वाइन कर लीजिए। उसमें क्या होगा ना, जब तक आपका प्री होगा आपको डेली सौ क्वेश्चन पेड क्विज में कराए जाएंगे, प्रैक्टिस अच्छी हो जाएगी आपकी, सारे टॉपिक से अवेयर रहोगे। चलिए अगला देखते हैं, दक्षिण ध्रुव तक पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति कौन था? Who was the first person to reach the south pole? William Smith, Amundsen, Columbus या जेम्स कुक। कौन था दक्षिण पोल तक पहुंचने वाला, दक्षिण पोल तक पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति? तो ये बहुत आसान है, एमंडसन जो था वो साउथ पोल पहुंचने वाला पहला व्यक्ति था। कौन था? एमंडसन, एमंडसन।
अगला देखते हैं, अंटार्कटिक पहुँचने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? Who was the first Indian to reach Antarctic? Doctor Giriraj Sirohi, Ramcharan ji, Jitendra Kumar Bajaj, Syed Zahoor. तो अंटार्कटिक पहले पहुँचने वाला पहला भारतीय इंसान था आपका कौन? रामचरण जी। कौन थे? रामचरण। विश्व का पांचवा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? Which is the fifth largest continent in the world? Australia, Antarctic, North America या साउथ अमेरिका? कौन सा है दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप? तो बहुत आसान है, देखो आपको पता होगा एशिया पहले तो सबसे बड़ा कॉन्टिनेंट, अब यहाँ एशिया दिख रहा है नहीं। दूसरे नंबर पे अफ्रीका आता है, अफ्रीका दिख रहा है नहीं। तीसरे नंबर पे कौन आता है? नॉर्थ अमेरिका आता है, तीसरे नंबर पे नॉर्थ अमेरिका आ गया। फिर चौथे नंबर पे आपका साउथ अमेरिका आ जाता है और फिर पाँचवें नंबर पे अंटार्कटिका आता है, फिर यूरोप आता है, ठीक है, और उसके बाद ऑस्ट्रेलिया आता है सात कॉन्टिनेंट में। तो मतलब याद रखना इसको इंपॉर्टेंट, तो नॉर्थ अमेरिका सही हो जाएगा। तो फिर नहीं, तीसरे पे क्यों, पांचवा पूछ रहा है ना, तो पांचवे पे कौन आएगा? अंटार्कटिक आ जाएगा पांचवे पे, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। और तीसरे पे पूछेगा तो नॉर्थ अमेरिका, सिंपल, पांचवे पे पूछेगा तो अंटार्कटिक। चलिए अगला देखते हैं एक सौ अट्ठानवे, भारत का मानक समय कितने राज्यों से होकर गुजरता है? How many state does the standard time of India pass through? तो भारत का जो टाइम मेरिडियन है वो कहाँ कहाँ से जाता है ये बताना है। तीन राज्य, पाँच, छः या सात। तो बहुत ही आसान है दोस्तों, एक तो यूपी के मिर्ज़ापुर से जाता भैया, तो यूपी है, एमपी से जाएगा, छत्तीसगढ़ है, उड़ीसा को भी टच करता है, और आंध्र प्रदेश, ठीक है। यूपी, एमपी, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, ठीक है, पाँच हो गए, पाँच हो जाएँगे। अगला देखते हैं भाई 199 क्या कह रहे हैं, तटीय सीमा की लंबाई के आरोही क्रम में इसको सजाइए। Arrange the following in ascending order of length of coastal boundaries, ठीक है, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, गुजरात या आंध्र प्रदेश, ठीक है, मतलब छोटे से बड़े में आपको इसको लगाना है कि सबसे छोटा कौन है और सबसे बड़ा कौन है। तो सिंपल है, थोड़ा सा लॉजिक लगाएँगे सवाल हो जाएगा आराम से। तो इनमें से अगर आपको दिखेगा सबसे तमिलनाडु, महाराष्ट्र, गुजरात, आंध्र प्रदेश में, तो एक तो है महाराष्ट्र जो है, पहले तो ये छोटा है, ठीक है, महाराष्ट्र के बाद तमिलनाडु आता है, तमिलनाडु के बाद अगर आप देखोगे तो आंध्र प्रदेश आएगा, फिर गुजरात क्योंकि सबसे लंबा है। इसकी ट्रिक बस अगर मैं आपको बताना चाहूँ तो ट्रिक ये है, सबसे लंबी जो कॉस्ट है वो गुजरात की आपको पता होगी ना, तो गुजरात देख सकते हो यहाँ दो में दिख रहा है, तो ये दो ऑप्शन तो हट गए। अब यहाँ पे पहले पे कौन है? तमिलनाडु, तो तमिलनाडु की तो भैया बड़ी है, महाराष्ट्र की छोटी है, उससे कॉस्ट लाइन, तो ये हो जाएगा आंसर, ठीक है। याद रखना एक चीज़ और, जितनी कॉस्ट लाइन है आपको उसको याद रखनी होगी, क्योंकि ऐसे ही इंक्रीज डिक्रीज ऑर्डर में पेपर में कई बार पूछा गया है, है ना, तो ज़्यादा कॉस्टल एरियाज है नहीं, सबकी थोड़ी थोड़ी सी एक आइडिया ले लो कौन बड़ा है कौन छोटा, ठीक है, तो जिससे आप लगा सको उसको। चलिए आज का अंतिम प्रश्न देख लेते हैं। 2001 के अनुसार भारत में कुल साक्षरता दर कितने परसेंट है? 2011 census as per what is the percentage of total literacy rate of India?
चौंसठ परसेंट, चौहत्तर परसेंट, पचहत्तर या सेवेंटी पॉइंट नाइन्टी परसेंट। तो देखिए भारत का जो लिटरेसी रेट है प्रेजेंट टाइम, मतलब 2011 सेंसस के अकॉर्डिंग चौहत्तर पॉइंट जीरो चार प्रतिशत था। कितना था? चौहत्तर पॉइंट जीरो चार प्रतिशत। अब इसमें अगर आपसे फीमेल और मेल का पूछ लेता तो, तो फीमेल मेल का कितना है? तो मेल का अगर आपसे पूछता तो ज़्यादा है बयासी पॉइंट चौदह परसेंट, और जिसमें से फीमेल का पूछ लेता तो पैंसठ पॉइंट छियालीस परसेंट, इसको भी याद रखना। और इसी में अगर उत्तर प्रदेश का भी पूछ लेता लिटरेसी रेट तो sixty seven point six percent याद रख लो टोटल। और मेल फीमेल का पूछ लेगा तो मेल का सतहत्तर पॉइंट सात परसेंट, नहीं सतहत्तर पॉइंट दो के आसपास है, सतहत्तर पॉइंट दो परसेंट है, और फीमेल का काफ़ी कम है सत्तावन पॉइंट वन आठ। ठीक है, तो मेल के लिए यहाँ पे बयासी है, यहाँ पे सतहत्तर है, फीमेल के लिए पूरे भारत में पैंसठ है और यहाँ पे कम है। और उत्तर प्रदेश का सड़सठ पॉइंट छः है और पूरे भारत का लिटरेसी रेट चौहत्तर पॉइंट जीरो चार परसेंट है। ठीक है, तो I hope दोस्तों आपको लेक्चर पसंद आया होगा, मेरा एफर्ट अच्छा लगा होगा आपको, तो प्लीज़ इसको पढ़िए, अच्छे से लर्न करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपको लगातार GEOGRAPHY की ये पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। जैसे ही पाँच सौ क्वेश्चन खत्म होंगे हम लोग फिर साइंस की तरफ आगे बढ़ेंगे।